होना क्या इतना ज़रूरी है या होने का सबूत देना ज़रूरी है? अक्सर इसी उधेड़बुन में निकल जाते हैं कई दिन। बिन बताए कि ज़िंदा हूं या नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। सूरज निकला, चांद निकला, हवा चली, पानी बरसा, उन सभी की सांसें चली जिनको मेरे बिना गुजारा गवारा नहीं था। यूं ही फूल खिलखिलाए, सड़क पर चलते कोई नहीं रुका, ना ही कोई रात भर जागा। मेरे बिना भी ज़िंदगी उतनी ही हसीन है, फिर क्यों दिखावटी फिकर, प्यार, पागलपन, बातें, रोना, हंसना, नाराज़गी, मनाना, ये सब बस तरीके हैं बहलाने के ख़ुद को। व्यतीत करना है समय, खुश रहने की कोशिश में इंतज़ार करना है मौत का। रिश्ते सिर्फ निभाए जाते हैं कि काम आए कभी वो हमारे भी। सिर्फ जिए जाना ही ज़िंदगी है या ख़ुद को ज़िंदा साबित करते रहने का नाटक करना। सिर्फ आशाएं पैदा करने और उसके भ्रम में जीना, क्या है ये, क्यों है ये? कहीं मैं तो ऐसे ही नहीं सोच रहा जैसे सोचते हैं लोग किसी के होने का। मैं भी अलग सा महसूस करके बनता जा रहा हूँ भीड़ का हिस्सा। एकाएक सब अपने लगते हैं, एकाएक सब पराए। लगता है मौत ही सब कुछ है, अगले ही पल ज़िंदगी लगती है अपनी। सर फोड़ लेने को जी चाहता है, मर जाने को जी चाहता है, हर काम करके खुशी मिलने का भ्रम पैदा कर रहे हैं। शाम को सुबह का सूरज मान रहे हैं, या चांद को बारिश के आने का संकेत, या बारिश को अकाल का संकेत। हम कुछ भी मान रहे हैं, कुछ भी सोच रहे हैं। हम क्यों जिंदा है दिखाओं से? हम बता देंगे सच तो क्या हो जाएगा, हम कह लेंगे हम क्या करते हैं तो क्या हो जाएगा, और नहीं कहेंगे तो भी क्या हो जाएगा। समझना क्यों है ज़रूरी, क्यों ज़रूरी है जानना या बताना? सुनसान जंगल में खिले फूल की तरह, अनंत समुद्र में किसी कोने में छोटे से कीड़े की तरह, तपते निर्जन रेगिस्तान में बारिश की बूंद की तरह, कचरे में पड़े अनाथ बच्चे की तरह, औरतों की तरह, बस पैदा होकर मरा क्यों नहीं जा सकता? न सपने न अपने, बस ज़िंदगी और मौत। NARESH PRAJAPAT Nash।